तो ये भारत का दर्शन करने के लिए निकला। तो ये दर्शन करने के दौरान मैं बहुत कुछ सीख रहा हूँ, बहुत कुछ देख रहा हूँ, बहुत कुछ जान रहा हूँ और मन बहुत खुश हो रहा है। और अभी देवभूमि हिमाचल में हूँ तो ये सच में देवभूमि हिमाचल है।
Sponsored by Swarnava jewellers Moti Bazar Mandi. सोने सी चमकाएँ अपनी खूबसूरती।
जब आपके दिमाग में किसी सपने को पूरा करने का जुनून सवार होता है तो फिर आप उस सपने को साकार करने के लिए निकल पड़ते हैं। हालाँकि उसका अंजाम भी आपको मालूम नहीं होता, बस मंजिल ही नजर आती है। अपने ऐसे ही सपने को पूरा करने के लिए इन दिनों नॉर्थ ईस्ट के त्रिपुरा राज्य के धलाई जिले के मासली छरा गाँव का 23 वर्षीय आसीम भारत भ्रमण पर निकला हुआ है। बीती 1 जनवरी 2022 को आसीम ने अपने घर से इस यात्रा की शुरुआत की थी। अभी तक आठ राज्यों से होकर गुजरने वाला आसीम 3000 किलोमीटर से अधिक का सफर तय करते हुए हिमाचल प्रदेश पहुँचा है। हिमाचल प्रदेश आसीम की यात्रा का नौवां राज्य है। यहाँ से अब आसीम लेह लद्दाख जा रहा है। वहाँ से जम्मू कश्मीर, पंजाब और हरियाणा होते हुए साउथ में जाकर अपनी यात्रा को पूरा करेगा। आसिम ने बताया कि अपनी यात्रा के दौरान वह पर्यावरण संरक्षण का संदेश दे रहा है।
इस यात्रा का माध्यम से मैं वही संदेश देना चाहता हूँ, गो ग्रीन गो क्लीन। बस लोगों को मैं बताता हूँ, आप लोग पेड़ पौधा लगाइए, दुनिया को बचाइए, आप भी बचिए और आने वाला जो जनरेशन है उसको भी बचाइए। सर कुछ कुछ लोग तो ऐसा एक्सक्यूज़ देते हैं मेरे को कि भाई मैं पेड़ क्यों लगाऊँ, मैं कटा ही नहीं, तुमने एक पेड़ लगाया। तो मैं सबको कहना चाहता हूँ कि अगर मैं ऐसा संदेश लेके घूम रहा हूँ तो ऐसा नहीं कि मैं नहीं लगाया, मैं भी लगाया, मैं एक स्टूडेंट हूँ तो मैं लगाया और अभी भी मैं लगाता हूँ। तो आप लोग प्लीज़ एक्सक्यूज़ मत दीजिए और पेड़ पौधा लगाइए, क्योंकि देखिए नेचर का बीच रहना हर किसी को पसंद है। बाहर से भी लोग आते हैं इंडिया का अंदर बस नेचर को देखने के लिए। और कुछ कुछ जगह पे जाता हूँ तो यहाँ पे देखता हूँ एक भी पेड़ पौधा नहीं होता है, मतलब होता है लेकिन थोड़ा बहुत। हम जैसे साइकिलिंग कर रहे हो सर, बहुत सारे रोडों से जाना पड़ता है, लेकिन क्या है ना, इतना ज़्यादा धूप रहता है ना, जब कोई पेड़ मिल जाता है ना, कोई छाँव मिल जाता है ना, इतना अच्छा लगता है ना, तब पता चलता है कि भाई पेड़ पौधा लगाना कितना ज़रूरी है। इसीलिए सबको मैं वही कहना चाहता हूँ, प्लीज़ पेड़ पौधा ज़रूर लगाइए और एक्सक्यूज़ मत दीजिए सर, प्लीज़।
आसीम अपना एक ब्लॉग चलाता है। जब आसीम ने अपनी इस यात्रा की जानकारी ब्लॉग पर शेयर की तो पश्चिम बंगाल के कुश बिहार निवासी चंपक दास ने भी उनके साथ चलने की इच्छा जाहिर की। आसिम जब पश्चिम बंगाल पहुँचा तो वहाँ से चंपक दास भी उनके साथ साइकिल पर सवार होकर भारत भ्रमण के लिए निकल पड़े। चंपक लाल ने बताया कि यात्रा के दौरान उन्हें कई प्रकार की चुनौतियों का सामना करना पड़ा, लेकिन हर चुनौती से पार पाते हुए वे लगातार आगे बढ़ रहे हैं। हिमाचल की वादियों में पहुंचकर उन्हें बेहतर सुखद अनुभूति हो रही है।
मैं भारत यात्रा पे निकला हूँ तो ये भारत का दर्शन करने के लिए निकला। तो ये दर्शन करने के दौरान मैं बहुत कुछ सीख रहा हूँ, बहुत कुछ देख रहा हूँ, बहुत कुछ जान रहा हूँ और मन बहुत खुश हो रहा है। और अभी देवभूमि हिमाचल में हूँ तो ये सच में देवभूमि हिमाचल है, बहुत खुशी हो रही है। चारों तरफ मंदिर, गुरुद्वारा देखने को मिलते हैं और आशीर्वाद लेके आगे आगे बढ़ते जा रहा हूँ। कठिनाई तो बहुत सारे आ रही है, जैसे चढ़ाई पे हमें बहुत दिक्कत हो रही है। हम लोगों को तो प्लेन सरफेस में साइकिल चलाने की आदत है तो पहाड़ में चढ़ाई में दिक्कत आती है, लेकिन उसकी सामना करते हुए यहाँ यहाँ तक पहुँचे हैं। और आगे सुन रहा हूँ कि और चढ़ाई है तो देखते हैं क्या होते हैं, आगे मिलेंगे, चढ़ाई के सामना करेंगे, कोशिश करेंगे कि पहुँच सके लद्दाख तक।
फेसबुक पर Pole Star Himachal का पेज लाइक करें और यूट्यूब पर हमारा चैनल सब्सक्राइब करना न भूलें।